तो hello and welcome you back. Housing consultant आपके लिए लेकर के आ रहा है 2BHK का flat with two big size balcony के साथ, दो बड़े रूम के साथ, एक हॉल डेवलप सोसाइटी के अंदर, जिसके अंदर आपको कम्युनिटी हॉल मिलता है, जिसके अंदर एक छोटी सी पार्क मिलती है, जिसके अंदर आपको बड़ी सी पार्किंग मिलती है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा एंड चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं कंप्लीट वीडियो टूर कराने वाला हूँ, पार्किंग दिखाने वाला हूँ, तो प्रॉपर ज़रूर देख लीजिएगा। एंड ये वो फ्लैट है जो आपको मिलता है फर्स्ट फ्लोर पे। तो फर्स्ट फ्लोर ऑन डिमांड रहता है ऑलवेज फर्स्ट फ्लोर, यानी कि ग्राउंड प्लस वन, यानी कि ये फर्स्ट फ्लोर आपको हमारे लैंग्वेज में सेकंड फ्लोर, ठीक है। एंड ये आपको मिलने वाला है 2BHK का Ready To Move flat, दो बालकनी के साथ, दो रूम, दो बाथरूम के साथ, एक किचन, एक हॉल के साथ आपको मिलने वाला है। वो भी बहुत ही सरप्राइजिंग प्राइस होने वाला है। सो चैनल को पूरा देखिएगा तभी आपको ये प्राइस आपको पता चलने वाला है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। एंड मैं बेसमेंट भी दिखाऊंगा, मैं पार्किंग एरिया भी दिखाऊंगा। मैं बता रहा हूँ पार्किंग एरिया तो इसको आप पसंद ना करो, ऐसा हो ही नहीं सकता। इतनी बड़ी पार्किंग आपको मिलने वाला, साथ में कम्युनिटी हॉल मिलने वाला, साथ में पार्क मिलने वाला। एंट्रेंस बहुत खूबसूरत है, सोसाइटी बहुत अच्छी है। एंड सबसे अच्छी बात है मेंटेनेंस कॉस्ट आपका बहुत कम आने वाला है इस पर ऊपर, क्योंकि बड़ी सोसाइटी है इसी वजह से। जनरेटर मिलता है आपको, लिफ्ट मिलता है। एंड आप देख सकते हैं हॉल आपको दिखा रहा था, ये हॉल आपको मिलता है एक छोटी फैमिली के लिए, मिडिल क्लास फैमिली के लिए, हमारे जैसे फैमिली के लिए, छोटे फ्लैट छोटे प्राइस पे। ये बहुत ज़्यादा डिमांड पे था कि कम रेट का फ्लैट मेरे लिए लेकर के आए, तो ये वो फ्लैट है। इसकी प्राइस आप जब सुनोगे तो आप सरप्राइज़ हो जाओगे। ये डेफिनेटली वैल्यू फॉर मनी होगा आप सभी के लिए, वो भी कार पार्किंग के साथ, क्योंकि हमारा भी एक छोटा सा कार होना हमेशा सपना रहता है, तो पार्किंग ज़रूर अटैच दीजिएगा। तो ये उसमें मिलता है, साथ में दो रूम तो आपको मिल ही रहा है। रूम के साइजेस आप देख रहे हो, काफ़ी स्टैंडर्ड साइज आपको मिलता है, बहुत बड़े रूम है, बारह बाई बारह का अप्रॉक्सीमेटली रूम आपको मिल जाता है, बारह बाई टेन का रूम आपको मिल जाता है। सो इस तरह के बड़े साइज़ के रूम, उसके साथ में आपको बालकनी भी मिलती है। अगर आप चाहो तो रूम का साइज़ और एक्सटेंड कर सकते हो, क्योंकि आपको भी पता है कि डिवाइडर पाँच फीट पाँच इंची का दीवार होता है। आप चाहो तो ये बालकनी अटैच करके रूम की साइजेस और बड़ा कर सकते हो, बट नॉर्मली अभी दो बालकनी रखनी चाहिए। एक में आप वॉशिंग मशीन के लिए रखो और एक में आपको सुखाने के लिए रखो, तो ये अच्छा रहता है कि एक बालकनी बैठने के लिए हो गया, एक बालकनी आपको कपड़े उपड़े के लिए हो गया। जैसे वो दूसरी बालकनी आप देख रहे हो सामने, ये भी आप ही की बालकनी है, यानी कि दोनों रूम के साथ दो बालकनी खुलती है। एंड ये ड्राइव लाइन है जो आपको नीचे मैं दिखा रहा था, वहीं पे आपकी पार्किंग एरिया भी है, वो भी मैं वीडियो में अंत तक ज़रूर दिखाऊंगा। सो पूरा देखिएगा तभी आपको पूरा आइडिया मिलेगा। एंड प्राइस भी मैं पूरा बताने वाला हूँ, कंप्लीट पैकेज आपको क्या मिलने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखने पे ही आपको प्राइस मिलेगा, डायरेक्टली मुझे पूछिएगा मत कि प्राइस क्या है। प्राइस मैं इसमें ज़रूर बताऊंगा, सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। एंड ये उसका पहला बाल पहला आपको बाथरूम मिलता है, जिसमें आप देख सकते हैं फिनिशिंग टच काफ़ी अच्छा दिया है। आपको गीजर का पॉइंट दिया हुआ है, आपको नल का सारे पॉइंट दिया, आपको शावर का पॉइंट दिया हुआ है, एक इंडियन एक कमोड आपको लगा हुआ है, टाइल्स पूरा कंप्लीट ऊपर तक किया हुआ है। एंड उसके साथ आपको बेसिन भी आपको साथ में दिख ही रहा था, आपको मिल रहा है। एंड ये वो दूसरा रूम है जिसका बारह बाई ग्यारह का साइजेस मिलते हैं। सो आपको रूम के साइजेस भी दोनों ही स्टैंडर्ड मिलता है। आपको बहुत बड़े बड़े आपको कबर्ड वगैरह बन सकता है, आप बेड भी बड़ा सा लगा लो तब भी स्पेस काफ़ी ज़्यादा बच जाएगा। एंड इसमें भी आप देख सकते हैं बालकनी है। तो ये आपका मास्टर बेडरूम है जिसमें आपको बालकनी भी मिलती है, जिसमें आपको बाथरूम भी मिलता है। सो दोनों ही बालकनी एंड दोनों ही बाथरूम काफ़ी बड़ी साइज का है। एंड सारे रूम में आपको एसी पॉइंट जरूर मिलता है, तो वो भी दिक्कत आपको नहीं है, ठीक है। एंड ये दूसरा बाथरूम आपको दिखा रहा है, इसका भी देख सकते हैं आप, स्टैंडर्ड साइज़ है।
देख ही सकते हैं कि आपको मार्बल टाइल्स जो भी काम है बहुत अच्छे तरीके से किया हुआ है और बिल्कुल न्यू है, ओनली ढाई साल का पुराना है। आप जैसे ही एंट्रेंस लिए थे आपने देखा होगा अभी तक तो स्वास्तिक का चिन्ह भी या लाइक जस्ट पूजा ही हुआ है। अब इसमें भी आपको बालकनी में भी एक बेसिन मिलता है एंड यहाँ पे वॉशिंग मशीन का पॉइंट भी दिया हुआ है, तो यहाँ पे आप वॉशिंग मशीन यूज़ कर सकते हैं। नॉर्मली सब यहीं पे करते हैं, ठीक है। एंड ये दो बालकनी आपको मिल जा रही है इसके साथ ही। सो ये सारी फैसिलिटीज़ आपको 2BHK का फ्लैट में मिलने वाला है। Ready To Move दो रूम आपको दोनों ही बड़े मिल रहे हैं। इसका लोकेशन जो मैं बताने वाला हूँ ये आपको पड़ने वाला है कार्मिक नगर में। ये एक्चुअली में पड़ता है न्यू कार्मिक नगर, जहाँ पे डीपीएस स्कूल आपने देखा है। डीपीएस स्कूल से सिर्फ 500 की दूरी में है, यानी कि अगर कोई किसी का बच्चा डीपीएस स्कूल में है या हमारा किसी में से, तो वो फ्लैट तो ले ही ले, क्योंकि डीपीएस वहाँ से सिर्फ 500 मीटर की डिस्टेंस पे आपको मिलने वाला है। न्यू कार्मिक नगर में ये फ्लैट है, बहुत ही बड़ी सोसाइटी है, बहुत अच्छी सोसाइटी है। इसमें आपको जैसे मैंने बताया था स्टार्टिंग में भी कि आपको बहुत फैसिलिटीज़ मिलने, ये देख सकते हैं एंट्रेंस है, तो सोसाइटी के आप व्यू से ही देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत है। ग्रीनरी एरिया है, छोटे से पार्क है, बेसमेंट एरिया बहुत अच्छा है। ये फ्लैट का आपको फिनिशिंग बहुत अच्छा मिल रहा है, पार्किंग एरिया बहुत अच्छा मिलेगा, अभी मैं पार्किंग भी दिखाऊंगा। तो ये सारी फैसिलिटीज़ इस फ्लैट के अंदर आपको मिल सकती है। बस आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है एंड जितना जल्दी हो सके हमें कांटेक्ट करें। दो दो ट्रांसफार्मर लगाए, दो दो आपको जनरेटर लगाए, सारी फैसिलिटीज़ जो होनी चाहिए एक सोसाइटी के अंदर बहुत ही अच्छे वो है। लिफ्ट की क्वालिटी बहुत अच्छी लगी हुई है एज पर फ्लैट का साइज के हिसाब से। एंड ये साथ में आपको पार्किंग जो बड़ी सी मिलती है, मीटर भी लगी हुई है, इलेक्ट्रिसिटी मीटर भी इसमें साथ में आपको मिलता है। तो including generator, including lift, including car parking, including transformer, including community hall, including आपको फ्लैट के साथ रजिस्टर्ड कार पार्किंग के साथ आपको ये मिलने वाला है बहुत ही नॉमिनल प्राइस के अंदर। ये आपको मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ 19 लाख रुपीज़ में, यानी कि 19 लाख रुपए में आपको इंक्लूडिंग एवरीथिंग आपको इस फ्लैट के अंदर मिल सकता है। बस आपको क्या करना है, इतने सस्ते फ्लैट तो आपको दोबारा नहीं मिलेगा। मैं यही कहूँगा जितना जल्दी हो सके हमें कॉल करें और इसे विजिट करें एंड इसे जितना जल्दी हो सके बुक करें। आप तुरंत इसे खरीदने के लिए हमें कॉल कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करिए, इसी तरह हमें फॉलो करते रहे। Thank you.